नमस्कार दोस्तों मैं अधित्या अधि टेक्जोन में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि 5G के आने के बाद क्या-क्या चेंजिस वो ला सकता है उसे मैं कुछ facts के थुरू आप सभी को बताऊंगा 5G network 2022 तक भारती बजार में दस्तक दे सकता है यह ना केवल internet speed को upgrade करेगा बलकि next generation technology को भी लेकर आएगा 5G के यूग में लाखों devices एक दुसरे के साथ connect हो सकेंगे आपका phone आपके घर की लगबग हर device के साथ connect हो जाएगा 2022 में भारत में 5G के रॉल आउट के बाद किस तरह हमारे जीवन में बदलाव आएगे इस बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखें फिर सबसे पहले fact की बात करें तो वो है smart cities 5G सहरों और सहरी infrastructure जैसे traffic waste management और power supply से connect किया जा सकेगा for an example सहरों के आसपास के sensors पैदल चलने वालों और वाहन के अवागवन को monitor कर सकेंगे जिसे traffic light और traffic को automatically divert किया जा सकेगा fact number 2 smart home 5G अधारित smart home security systems पावर और पानी की खप्रत को manage कर सकेंगे एक smart home ना केवल इस्थिती के मताबिक आपके घर की lights को on off करेगा बलकि यह आपकी सेहत को भी track करेगा साथी emergency में मदद के लिए call भी करेगा fact number 3 self driving car 5G self driving car के AI component को बेहतर करने में मदद करेगा car के हजारों sensors जादा बेहतर तरीके से आपके आस पास की data points को save करने में मदद करेंगे register driving से related फैसले लेने में मदद मिलेगी fact number 4 health monitoring fact number 4 health monitoring fact check के आने के बाद sensors health devices से लगतार connected रहेंगे जिससे अगर आपको कोई बीमारी होती है तो आपको उसका तुरंट पता सब जाएगा और साथ ही उसका इलाज भी पता सब जाएगा तो आप इसकी मदद से आप उस बीमारी का एक बहतरीन इलाज करवा सकेंगे fact number 5 office और hospital में इंटरे के लिए IoT devices 5G IoT devices को एक उसरे से communicate करने में मदद करेगी 5G जादा बैटरी लाइफ के साथ कम कीमत में sensor तयार करेगी IoT office, government office, hospital और agriculture के लिए application बनागी ऐसा माना जा रहा है कि 2020 तक आयोटी सेक्टर में पचास बिलियन डिवाइसे होंगी fact number 6 virtual और augmented reality 5G mobile computing performance को बहतर करेगा इससे virtual और augmented reality बड़े माने पर वाइवल हो जाएंगे जबकि ultra high fidelity media performance और event को देखने का हमारा नजरिया बजल सकता है तो दोस्तों ये कुछ facts से जिसके दुरूब मैं आप मैंने आपको बताया कि 5G के आने के बाद क्या क्या changes वो ला सकता है हमारे life को कितनी बेतर बनाएगा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करें और जादा से जादा share करें और अगर इस तरह की और भी वीडियो आपको देखने हो तो हमारे चैनल को subscribe करें और अगर आप मुझे social media पर follow करना चाहते हैं तो मैं अपनी social media links को video के description में दे दूँगा आप उने भी follow कर सकते हैं ये को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडियो में में अगली वीडियो में अगली वीडियो में में अगली वीडियो में अगली वीडियो में में अगली वीडियो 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 में अगली वीडियो